तो दोस्तों ये है, देखिए दोस्तों ये है आपके टीवी का बैक पैनल। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ पहले ही क्लियर कर दूं दोस्तों कि यहाँ पर दो USB सपोर्ट यहाँ पर दिए गए हैं, एक पहला USB और यहाँ पर दूसरा USB 1 और 2। तो दोस्तों आपको 2 पर कनेक्ट करना है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आपको यहाँ पर 2 पर इस PENDRIVE को कनेक्ट कर लेना है। अब देखिए दोस्तों 2 पर तो ये अच्छे से कनेक्ट हो चुका है। अब दोस्तों आपको आ जाना है मेन स्क्रीन पर, और मेन स्क्रीन पर आने के बाद आपको टीवी का रिमोट लेना है। ये है दोस्तों टीवी का रिमोट। यहाँ पर देखिए ये एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है USB का। ये है दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है USB। तो ये USB का जो साइन भी यहाँ पर बना हुआ है दोस्तों, और USB लिखा हुआ भी है। तो इस USB के बटन को आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप USB के बटन को क्लिक करेंगे तो आपके सामने चार फोल्डर आ जाएंगे। यहाँ पर लिखा है वीडियो, सेकंड में लिखा है म्यूज़िक, और थर्ड में लिखा है पिक्चर, और अगले में फाइल लिखा हुआ है। तो दोस्तों एक चीज़ मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं, अगर वीडियो में आप इसे सिलेक्ट करते हो, यानी वीडियो को सिलेक्ट करके इसे ओपन करोगे तो यहाँ पर केवल वीडियो ही चलेंगे जो आपने PENDRIVE लगाई है। उसके अलावा म्यूज़िक पे जाएंगे तो केवल म्यूज़िक चलेगा और यहाँ पर केवल फ़ोटो ही दिखाई देंगे पिक्चर्स में। उसके अलावा फाइल में आप जाते हो तो फाइल में जाके आप कुछ भी एक्सेस कर सकते हो। फाइल वाला ऑप्शन है, इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ कि फ़ाइल में जाने के बाद क्या-क्या हो सकता है। तो अब देखिए यहाँ से आप कुछ भी एक्सेस कर सकते हैं, जो भी चीज़ आप एक्सेस करना चाहें यहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर वीडियो अगर प्ले करना चाहें तो वीडियो भी प्ले कर सकते हैं। उसके अलावा मैं आपको फ़ोटोज़ दिखाता हूँ, तो फ़ोटो भी आप यहाँ पे जाकर खोल सकते हैं। तो देखिए अब यहाँ पर फ़ोटो भी खुल जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर फ़ोटो भी खुल चुके हैं। तो इस तरीके से आप फाइल वाले ऑप्शन में जाके कुछ भी प्ले कर सकते हैं, बट वीडियो वाले में जाएंगे तो वीडियो ही प्ले कर पाएंगे, म्यूजिक में जाएंगे तो म्यूजिक ही प्ले कर पाएंगे, और पिक्चर वाले में जाएंगे तो पिक्चर ही प्ले कर पाएंगे। तो।